Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हलवाई स्टाइल समोसे की रेसिपी। आज की वीडियो में खास बात यह है कि आपके साथ मैं सारी ट्रिक्स शेयर करूँगी जिससे आप घर में एकदम मार्केट जैसे क्रिस्पी समोसे बना सकते हैं। जैसे कि अभी मैं आपको दिखाती हूँ कितने ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता समोसे बने हैं। तो ये देखिए आप, आवाज़ से ही आपको लग रहा होगा एकदम क्रिस्पी है, खस्ता और तोड़ने पर इनका टेक्सचर मैं दिखा देती हूँ। देखिए मसाला एकदम अलग है और पापड़ी एकदम टाइट और क्रिस्पी है, ये देखिए आप। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद एक बार घर में समोसे बनाकर जरूर ट्राई करिएगा, आपके समोसे एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम आलू की स्टफिंग बनाएँगे। इसके लिए Oil डाला, इसके बाद जीरा डालेंगे, सौंफ और हींग। हींग जो है वो मैंने आधा चम्मच से थोड़ा सा कम डाला, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पे जो प्याज है वो एक मीडियम साइज का लिया है। इसके बाद चार से पांच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और ग्रेट किया हुआ अदरक। तीनों चीजें जो है समोसे के टेस्ट को बहुत बढ़िया करती हैं, इसीलिए ये तीनों चीजें आपको इसमें जरूर ऐड करनी है। अब हम इन्हें दो से तीन मिनट अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए फ्राई हो गए हैं। अब डाल देंगे इसमें हरा मटर, धनिया डाल देंगे, ये साबुत हरा धनिया है। नमक जाएगा आधा चम्मच। अब हमें मटर को भी थोड़ा सा सौटे कर लेना है। ध्यान रखना है आपको एक बात का कि ये ज़्यादा अच्छे से फ्राई नहीं होना चाहिए, यानी कि बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, हल्का सा इसमें क्रंच रहेगा तभी इसकी स्टफिंग में टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो इसे मिक्स करते रहें और जब मटर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और इसका कलर चेंज हो जाए तब इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पे मैंने पांच मीडियम साइज के आलू पहले से उबाल लिए थे, इनका छिलका निकाल के इन्हें मैशर से मैश कर लिया है। और आलू के बाद जाएगा इसमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच, धनिया पाउडर ये भी आधा चम्मच है, लाल मिर्ची पाउडर और इसके बाद गरम मसाला पाउडर। मसालों में हमें इतने ही पाउडर मसालों का इस्तेमाल करना है, इससे ही हमारे समोसे में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। आपने एक बात नोटिस की होगी, मैंने इसमें अभी आमचूर पाउडर नहीं डाला है, वो हम बाद में डालेंगे जब अच्छे से मसाला मिक्स हो जाएगा। गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और लास्ट में डालेंगे आमचूर पाउडर। तो ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें जाएगा आधा चम्मच आमचूर पाउडर और इसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों चीजें बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगी। गैस के फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है, अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब ये हमारी आलू वाली स्टफिंग रख देंगे साइड में और इसको ठंडा होने देंगे जब तक हम समोसे के लिए डो लगा लेते हैं। तो ये देखिए मिक्स करने के बाद इसे रख देते हैं। और यहाँ पे डो लगाने के लिए लेंगे एक कप मैदा, इसके बाद जाएगा एक चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच नमक। नमक कम ही डालना है तभी आपके समोसे एकदम क्रिस्पी और खस्ता बनेंगे। अब इसमें जाएगा चार चम्मच Oil. तो Oil जो है उसकी क्वांटिटी आपको ज़्यादा रखनी है, इससे जो हमारी समोसे की लेयर है, मतलब बाहर की जो पापड़ी वाली लेयर है वो एकदम खस्ता बनती है और क्रिस्पी रहेगी काफ़ी टाइम तक। तो ये देखिए मैंने इसे रब करते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया और ये देखिए बन रहा है, यानी कि हमारा जो Oil है वो एकदम परफेक्ट है। अगर आपका ये बिखर रहा है, यानी कि आप जब इसे बांधे बंद नहीं रहा तब आप यहाँ पे Oil थोड़ा और ऐड करें।
और अब इसका डो बनाना है। तो डो बनाते टाइम एक बात का आपको खास ध्यान रखना है कि इसका जो डो है वो सॉफ्ट नहीं लगना चाहिए, यानी कि मीडियम डो लगना चाहिए। इसीलिए पानी जो है वो बैचेस में डालें और अच्छे से मिक्स करते जाएं। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैं पानी डालती जा रही हूँ और इसका एकदम सॉफ्ट डो लगा के हमने तैयार कर लिया है। तो ये देखिए हमारा जो डो है वो एकदम तैयार है। अभी हम इसे रख देते हैं दस मिनट के लिए, जिससे कि सेट हो जाएगा। बाद में हम इसके समोसे बनाएंगे। तो यहाँ पे दस मिनट बाद ये देखिए हमारा डो एकदम तैयार है। साइड में मैंने सूखा मैदा रख लिया है, समोसे बनाने में उससे मदद मिलेगी। और यहाँ पे जो आलू की स्टफिंग है वो भी ठंडी हो गई है। तब हम क्या करेंगे, इसकी छोटी-छोटी लोइयां तोड़ लेंगे। तो लोइयां हमें इसकी तोड़नी है बिल्कुल पराठे के साइज की। और यहाँ पे सारी लोइयां तोड़ने के बाद अब मैं आपको बताती हूँ इसके समोसे कैसे बनाने। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम सूखा फ्लोर डालेंगे, इसके बाद इसे बिल्कुल पराठे के बराबर बेल लेंगे। ध्यान रखना है आपको बेलन आपको चारों तरफ अच्छे से घुमा कर चलाना है, कहीं पे मोटा पतला नहीं रहना चाहिए। और ये देखिए पराठा हमारा बेल गया। अब इसमें हम टू पार्ट्स कर लेंगे। तो यहाँ पे नाइफ से टू पार्ट्स कर लें और इसके बाद हम इसकी साइड्स को ज्वाइंट करेंगे और समोसे का शेप देंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी लिया है, ये जो साइड है इसमें हम पानी लगाएंगे और अब इसे मोड़ देंगे। तो आपको कुछ ट्रिक्स का ध्यान रखना है और यहाँ पे आपको इसकी फोल्डिंग ध्यान देनी है। बिल्कुल अच्छे से आपको फोल्ड करना है, अच्छे से पानी लगा के चिपकाना है। उससे आपके जो समोसे हैं वो Oil में जब आप फ्राई करेंगे तब खुलेंगे नहीं। अब इसमें स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग आपको ज़्यादा नहीं भरनी है वरना बाहर निकलेगी। एक चम्मच आपको एक समोसे में स्टफ करना है। तो यहाँ पे यहाँ भी हम इस तरीके से पानी लगाएंगे और अब इसे भी हम पैक कर देंगे। तो ये आप देख रहे होंगे बनाने में कितना आसान है, बस आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे ये देखिए हमारा जो समोसा है बनके एकदम तैयार है। ये देखिए शेप एकदम परफेक्ट है। आपको इसके कॉर्नर अच्छे से सील कर देने हैं जिससे कि ये खुले नहीं। और ये देखिए इसी तरह से हमने सारे समोसे बना के तैयार किए हैं। अब इन्हें फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए Oil का टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट है। Oil आपको पहले अच्छे से गर्म हो जाने देना है, बाद में फ्लेम को मीडियम करें और ये समोसे डाल दें। तो एक बार में यहाँ पे पांच समोसे मैं फ्राई करूंगी। तो इसे हम इस तरह से चलाते हुए फ्राई करेंगे और जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर के चेंज नहीं हो जाए तब तक इन्हें फ्राई करना है। और ये देखिए हमारे समोसे एकदम बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो गए। इन्हें निकाल लेते हैं और इन्हें आप सर्व करें गर्मा गर्म टोमेटो के केचप के साथ। इससे इसका टेस्ट काफी ज्यादा बढ़ जाता है। अब मैं आपको दिखाती हूँ समोसे कितने ज्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो यहाँ पे एक कांटे की हेल्प से मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये देखिए आवाज सुन के आपको लग रहा होगा कितने ज्यादा क्रिस्पी है। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ पापड़ी कितनी ज्यादा क्रिस्पी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, देखने से लग रहे होंगे एकदम मार्केट जैसे बने हैं।
बस आपको कुछ ट्रिक्स का ध्यान रखना है और आपके समोसे भी बिल्कुल सेम बनेंगे, एकदम परफेक्ट। तो फ्रेंड्स, आप एक बार ये रेसिपी जरूर ट्राई करिएगा अपने घर में, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।